Hello everyone, welcome back to Rankers class 9th and 10th and NTSE channel. This is Kishan Jaiswal. तो कैसे हैं सभी लोग? घड़ी में चार बज चुके हैं और मैं आपके सामने हूं खड़ा, ठीक है। तो आपकी क्लास मैथमेटिक्स की स्टार्ट हो चुकी है। आज हमारा चौथा दिन है मैथ्स की क्लास में और सभी बच्चों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप लोग घर पर रहें, स्वस्थ रहें, मास्क लगा कर रहें, घर में भी रहें तब भी मास्क लगाएं और साथ ही साथ बाहर निकले तो डबल मास्क करके ही बाहर निकले, ठीक है बच्चों। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। आपको पता है कि मेरी भी तबीयत सही नहीं है, तो इस कंडीशन में आपको कोऑपरेट करना है हमारी टीम को, ठीक है। तो अगर आपको हम चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं तो कृपया अपनी शिकायतों की जो लिस्ट है उसको थोड़ा सा कम करिए, क्योंकि अगर कंडीशन सही नहीं है तो लाइव की क्लासेस नहीं हो पाएंगी, तो आपको इसको समझना पड़ेगा, ठीक है। I know बहुत सारे बच्चे कोऑपरेट कर रहे हैं, कुछ बच्चे हैं जिनको शिकायत है कि भैया लाइव क्यों नहीं ले रहे हो, भैया आपकी वीडियो क्वालिटी अच्छी नहीं आ रही है, भैया आप बैठ के क्यों पढ़ा रहे हो, भैया डिजिटल बोर्ड नहीं है। बेटा ये समय ऐसा चल रहा है कि हमें छोटी छोटी चीज़ों से खुश रहना सीखना होगा, जो कंडीशन है उसमें रहना सीखना होगा। तो प्लीज़ कोऑपरेट करिए, it's a humble request, ठीक है। I hope most of them, most of you are cooperating me. चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास को। तो सबसे पहली बात जो नई बच्चों को मैं सिखाता हूँ कि भैया Rankers NTSE का टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन करिए, क्योंकि यहाँ पर आपको पता चलेगा कि क्लास कब है। डीपीपी डेली प्रैक्टिस पेपर मिलता है, इसी ग्रुप में मिलता है, इसी चैनल पे मिलता है। सेकंड है रैंकर्स डाउट का एक ग्रुप है, जहाँ पर आप अपने डाउट शेयर कर सकते हैं। बहुत सारे बच्चे होते हैं वहाँ पर, लगभग 160 बच्चे एक्टिव बच्चे हमारे ग्रुप में हैं, जो कि आपस में डाउट वगैरह शेयर करते रहते हैं और आपस में एक दूसरे सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो दोनों जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा आप टेलीग्राम पर, ठीक। बाकी क्लासेस के लिए आप अगर नए हैं तो अभी चौथा दिन है मैथमेटिक्स का, इसके पीछे तीन क्लास हम लोग कंप्लीट किए हैं, नंबर सिस्टम की थ्योरी पढ़ रखी है। तो डे वन से शुरू करिए, जब आप खाली रहते हैं तो उस क्लासेस को कंप्लीट करिए। हर बच्चा पूछता है भैया कि हम पिछली क्लासेस कैसे करें, तो पिछली क्लासेस करने के लिए आपके पास playlist है, playlist आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा, ऐसे चेक करेंगे तो होम पेज होता है, वीडियोज होता है, वीडियोज के बगल में ये playlist होता है। यहाँ पे जाएंगे तो एक NTSE का सेक्शन मिलेगा और इसमें आपको MAT सेट की playlist मिल जाएगी और सारी चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है। तो वहाँ से चीज़ें स्टार्ट कर दीजिए। बाकी लाइव क्लास आप देखते रहिए, चार बजे मैथमेटिक्स की क्लास चलती है, साढ़े छः बजे Science की क्लास चलती है और साढ़े सात बजे Maths की क्लास चलती है, ठीक है। सबको क्लियर? अच्छा, तो एक बार सभी बच्चे वीडियो को शेयर भी कर दें, क्योंकि जो बच्चे अभी तक नहीं आए हैं क्लास में देखने, चैनल को देखने वीडियो को, तो वो फटाफट आ जाए, क्लियर। और आप लोग कोशिश ये करिए कि बहुत सारे बच्चे हमारे NTSE की प्रिपरेशन करें, ताकि जब आपके आसपास आपके दोस्त भी NTSE की प्रिपरेशन करेंगे तो आपको बहुत हेल्प होगी।
ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं बेटा, इसको करते रहिए। अब हम लोग अपने स्टार्ट करते हैं, अपनी प्रिपरेशन, अपनी पढ़ाई स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि मैंने आप लोगों से भी कह रखा है कि किसी भी काम को करने से पहले आपके पास टास्क होना चाहिए। तो आज की क्लास में हमारा टुडेज टास्क है भाई, स्क्वायर एंड square root पढ़ना है हमें, क्यूब एंड क्यूब रूट पढ़ना है, unit digit का कॉन्सेप्ट पढ़ना है और डिविजिबिलिटी पढ़नी है, जैसे टू की डिविजिबिलिटी, थ्री की डिविजिबिलिटी, फोर की डिविजिबिलिटी, फाइव, ऐसे ही इलेवन तक की डिविजिबिलिटी पढ़ेंगे। यूक्लिड्स डिवीजन लेमा जो कि क्लास टेंथ का सिलेबस है, इसको पढ़ेंगे। H C F and L C M पढ़ेंगे, ये भी आपका क्लास टेंथ का है और ये हमारी बेसिक मैथमेटिक्स का है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हम करने की कोशिश करेंगे और आपका आज या कल तक आपका नंबर सिस्टम का ओवरऑल थ्योरी खत्म हो जाएगा और कोशिश करेंगे हम कि फ्राइडे से आपका जो है वो न्यूमेरिकल सेक्शन स्टार्ट कर दिया जाए और हम लोग दो तीन दिनों तक बहुत सारे सवाल लगाएंगे ताकि आपका जो है वो थ्योरी के साथ साथ कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाए। क्लियर बच्चों? सभी बच्चे आ गए हैं, चार मिनट हो चुके हैं। अब धीरे धीरे हम लोग क्लास को और आगे बढ़ाएंगे और स्क्वायर square root पढ़ना शुरू करेंगे। बस एक छोटी सी गुजारिश है कि सभी बच्चे क्लास को देखते वक्त अपने नोट्स भी बनाया करो। क्लियर? चलिए, तो सबसे पहले सीखते हैं भाई स्क्वायर निकालना। एक छोटी सी ट्रिक होती है, जैसा कि बहुत सारे बच्चों को मैंने पहले भी बता रखा है, बट आप लोग फिर से देख लीजिए। किसी भी टू डिजिट नंबर का आपको स्क्वायर निकालना है। सपोज आपको निकालना है फोर्टी सिक्स का स्क्वायर, ठीक है, ध्यान से सभी बच्चे समझ लेंगे किसी भी टू डिजिट नंबर का स्क्वायर कैसे निकाला जाता है। ये जीरो वन से लेकर नाइन्टी नाइन तक एप्लीकेबल होगा। क्लियर? अच्छा, फोर्टी सिक्स का आपको स्क्वायर निकालना है तो आप क्या करेंगे, फोर्टी सिक्स को आपका स्क्वायर निकालना है तो फोर का स्क्वायर क्या होता है भाई सिक्सटीन, और सिक्स का स्क्वायर क्या होता है भाई थर्टी सिक्स। ऐसे लिखेंगे, ये हो गया वन सिक्स थ्री सिक्स। इसी तरह आपको स्क्वायर निकालना है तो four into six into two निकालिए, four into six into two, चार छंग चौबीस, चौबीस दूना अड़तालीस, कितना आया फोर्टी एट। इसको साइड में निकाल के क्या करना है आपको, ये वन सिक्स, इसको प्रॉपर लिख दीजिए, वन सिक्स थ्री सिक्स आया। ठीक है, ये हमने क्या किया, चार का स्क्वायर और छः का स्क्वायर लिखा, तो ये आ गया वन सिक्स थ्री सिक्स। ये जो फोर्टी एट है उसको एक एक डिजिट छोड़कर आप यहाँ लिख दीजिए, ये है फोर्टी एट। तो ये आ जाएगा आपका, इसको ऐड कर दीजिए, सिक्स आठ तीन ग्यारह, वन आया कैरी, छः चार दस एक ग्यारह, वन आया carry, two one one six. Clear बच्चों? यही है स्क्वायर निकालने का तरीका, टू डिजिट का स्क्वायर, जो कि हम लोग बचपन से क्या सीखते हैं कि आप 46 को 46 से मल्टीप्लाई करिए, छः चार छत्तीस, तीन कैरी आया, छः चौको चौबीस, तीन सत्ताईस, चार छः चौबीस, दो, चार चौको सोलह, दो अट्ठारह, छः सात चार ग्यारह, आठ दो दस ग्यारह, इक्कीस सौ सोलह, यही आया दोनों तरीके से। तो आपको कभी कभी बड़े डिजिट का जल्दी निकालना है तो आप इस तरीके से निकाल सकते हैं। सपोज आपको निकालना है थर्टी नाइन का, तो आप क्या करेंगे, थ्री थ्री जा नाइन मतलब जीरो नाइन, और नाइन नाइन जा एट्टी वन, और तीन नौ सत्ताईस और सत्ताईस दूना चौवन, ठीक है। जो भी स्क्वायर निकालना है उसमें आप तीनों डिजिट का मल्टीप्लाई भी करेंगे, थ्री नौ सत्ताईस, सत्ताईस दूना चौवन, एक डिजिट छोड़ेंगे और यहाँ लिख देंगे फिफ्टी फोर, तो ये हो जाएगा वन, आठ चार बारह, वन कैरी, नौ पाँच चौदह, चौदह एक पंद्रह, तो ये आ गया कितना, पंद्रह सौ इक्कीस। तो क्या सभी बच्चों को स्क्वायर क्लियर हुआ कि स्क्वायर हमें निकाला कैसे जाता है? और इसके अलावा आपको वन से लेकर थर्टी तक के स्क्वायर याद होने चाहिए, ठीक है। तो आप लोगों का आज का होमवर्क है भाई, ऐसा मैंने उस क्लास में भी दे रखा है आपको रीजनिंग की क्लास में, बट जो बच्चे नए हैं उनको अभी तक होमवर्क नहीं मिला है। तो आज का आपका होमवर्क है भाई, वन से लेकर थर्टी तक के स्क्वायर को याद करना है और लिखना है, और ये धीरे धीरे आपसे याद हो जाएगा जब आप लिखना शुरू करेंगे, याद करना शुरू करेंगे, ठीक है। तो ये सबको क्लियर, ये काम सभी बच्चों को करना है, और जो बच्चा कर लेगा वो कमेंट बॉक्स में लिखेगा कि हाँ भैया मेरे से वन से थर्टी तक याद हो गया है, क्लियर। इसी तरह आपको अगर ये फिफ्टीन या ट्वेंटी फाइव या थर्टी फाइव जिसके लास्ट में फाइव आता है उसके अगर स्क्वायर को निकालना है तो क्या तरीका होता है, तो उसके स्क्वायर निकालने का तरीका होता है, जैसे सपोज थर्टी फाइव का निकालना है तो पाँच पचे पच्चीस और थ्री के बाद क्या आता है फोर, तो थ्री इंटू फोर कर दीजिए, ये आ जाएगा ट्वेल्व ट्वेंटी फाइव। क्लियर। यही तरीका होता है जिसके डिजिट के लास्ट में फाइव आता है उसका निकालने का तरीका। सपोज आपको किसका निकालना है, सपोज आपको एटी फाइव का निकालना है तो पाँच पचे पच्चीस तो आएगा ही आएगा, और आठ के बाद क्या आता है नौ, आठ नवा बहत्तर, ठीक है, ये बहत्तर सौ पच्चीस आएगा पचासी का स्क्वायर। तो ये, ये एक तरीका है जिसके लास्ट डिजिट पे फाइव आएगा उसका टू डिजिट वाला स्क्वायर कैसे निकालते हैं ये आप लोगों ने समझा। और जिसके लास्ट में कोई भी डिजिट आए टू डिजिट नंबर का तरीका ये होता है। स्क्वायर आपको कितना याद करना है, वन से लेकर थर्टी तक। ये कॉन्सेप्ट था पूरा स्क्वायर निकालने का, स्क्वायर याद करने का और स्क्वायर में क्या इंपॉर्टेंट है ये चीज़ समझने का। चलिए अब देखते हैं square root. चलिए भाई अब square root पढ़ते हैं। square root में क्या होता है, जैसे आपको कोई परफेक्ट स्क्वायर नंबर दिया रहेगा, आपको ध्यान क्या देना है, देखो ये छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट है, आपको जानना चाहिए क्योंकि नंबर सिस्टम का ये बेसिक है और इन फ्यूचर कभी भी स्क्वायर या square root या रीजनिंग में बड़ा ही काम आता है, तो इसलिए इसको बड़े ध्यान से समझ लीजिएगा। square root का क्या करना है, आपको लास्ट डिजिट देखना है, ठीक है, लास्ट डिजिट। तो लास्ट डिजिट अगर वन आता है तो वो हो सकता है वन का स्क्वायर या फिर नाइन का स्क्वायर, ठीक है। कैसे, वन का स्क्वायर करोगे वन ही आता है, नाइन का स्क्वायर करोगे इक्यासी आता है, एट्टी वन, इसके भी लास्ट डिजिट में वन आता है। इसी तरह अगर लास्ट डिजिट फोर आता है तो ये या तो टू होगा उसका लास्ट डिजिट जिसका square root होगा, या तो ये एट होगा, ठीक है।
क्लियर बच्चों? इसी तरह अगर आपका सिक्स आता है तो सिक्स क्या होता है भाई? सिक्स आपका होता है या तो टू टू थ्री थ्री जा नाइन, फोर फोर जा फोर फोर जा सिक्सटीन या तो होगा, या तो आपका सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स होगा। ठीक है, जो भी इसका square root आएगा उसके लास्ट डिजिट में या तो फोर होगा या तो सिक्स होगा। क्लियर? इसी तरह अगर आपका नाइन आता है तो ये आपका क्या होगा, या तो ये आपका थ्री होगा या तो फिर ये आपका सेवन होगा। लेकिन अगर इसके अलावा unit digit पर अंडर रूट में टू आता है, थ्री आता है, फाइव आता है, ठीक है, सॉरी फाइव नहीं सेवन आता है और एट आता है, अगर ये चार डिजिट आपको unit digit में अगर दिखाई दिए बेटा तो आप पक्का कह दोगे कि ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं होंगे। क्या होंगे भाई? परफेक्ट स्क्वायर नहीं होंगे। तो अपनी अपनी कॉपी में सभी बच्चे इस चीज़ को लिखेंगे कि अगर unit digit पर किसी भी square root में हमको पूछा गया और मैंने देखा unit digit पर टू आया, थ्री आया या फिर सेवन आया या फिर एट आया, तो मैं कह दूंगा कि भाई ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं होगा, इसका square root नहीं निकाला जा सकता है। अगर इसके unit digit पर वन आया तो ये जो square root आएगा उसके unit digit पर या तो वन आएगा या तो नाइन आएगा। इसी तरह अगर फोर आया है square root के अंदर तो इसके unit digit जो square root इसका निकलेगा उसके unit digit पर या तो टू आएगा या तो नाइन आएगा। इसी तरह सिक्स होगा तो सिक्स के unit digit पर या तो फोर आएगा या तो सिक्स आएगा। इसी तरह अगर नाइन है तो नाइन के unit digit पर या तो थ्री आएगा या तो सेवन आएगा। क्या यहाँ तक सभी बच्चों को क्लियर हुआ? अगर अभी तक नहीं क्लियर हुआ तो कोई बात नहीं, हम लोग अगर एग्जाम्पल लगाएंगे तो आपको और अच्छे से क्लियर होगा। चलिए सबसे पहला मैं एग्जाम्पल लेता हूँ भाई अंडर रूट सेवन सेवन फोर फोर। अगर आपको कोई परफेक्ट स्क्वायर दिया गया है, ठीक है, ये दिया गया है कि ये परफेक्ट स्क्वायर है, आपको इसका square root निकालना है। परफेक्ट स्क्वायर नहीं होगा तो square root तो आप निकाल ही नहीं पाओगे क्योंकि वो डेसिमल वगैरह में आने लगेगा। तो इसका अगर आपको square root निकालना है तो क्या ट्रिक होगा? तो सबसे पहले लास्ट से लास्ट से आप टू टू डिजिट का पेयर बनाएंगे, दो डिजिट का पेयर, दो डिजिट का पेयर, ठीक है। तो ये आया 44, 44 के लास्ट में क्या आ रहा है भाई? फोर आ रहा है। It means या तो इसके जो, जो क्वेश्चन होगा इसका square root होगा उसके लास्ट में टू आएगा या तो इसके लास्ट में एट आएगा। लेकिन क्या आएगा ये कैसे पता चलेगा? उसका तरीका होता है कि ये 77 किसके स्क्वायर के पास आता है। तो ये किसके स्क्वायर के पास आता है? एक तो भैया ये नौ नौ इक्यासी और आठ अट्ठे चौंसठ, आठ का स्क्वायर करेंगे तो चौंसठ आता है और नौ का स्क्वायर करेंगे तो ये इक्यासी आएगा। पहले ये तो कंफर्म हो गया कि जो इससे लोएस्ट होगा वही इसका टेंथ डिजिट होगा। अभी आप कंफ्यूज होगे, कोई बात नहीं, फिर समझाऊंगा।
तो ये जो एट का स्क्वायर आ रहा है तो इट मीन्स ये एट के स्क्वायर के आगे ही होगा। ये टेंस डिजिट हमें पता चल गया, ये नाइन नहीं हो सकता क्योंकि ये इक्यासी होता तभी तो ये नाइन से शुरू होता, ये एट से शुरू होगा क्योंकि ये चौसठ से ज्यादा है। अब ये डिसाइड कैसे होगा कि ये टू के पास है या एट के पास है, यहाँ टू आएगा यहाँ एट आएगा, तो ये कैसे डिसाइड होता है भाई? ये जो सेवेंटी सेवन है अगर सिक्सटी फोर के पास हो तो ये एटी टू आता सबसे पहले वाला, अगर ये एटी वन के पास है तो ये एट आता। क्लियर नहीं क्लियर हुआ, कोई बात नहीं, दोबारा एग्जांपल बताऊंगा, वह वहां से समझ में आएगा। देखिए सेवेंटी सेवन किसके पास आता है, चौसठ और सेवेंटी सेवन में डिफरेंस होता है आपका थर्टीन का, और इक्यासी और सेवेंटी सेवन में डिफरेंस होता है फोर का। तो भैया सेवेंटी सेवन जो है वो नाइन एट्टी वन के पास में है, इट मीन्स ये जो बाद वाला डिजिट है यही यहाँ पर आएगा। इट मीन्स ये जो क्वेश्चन लिखा हुआ है ये एटी एट का स्क्वायर लिखा हुआ है। आप इसको क्रॉस चेक भी कर सकते हैं। एटी एट का तो अट्ठे अट्ठे चौंसठ, चौंसठ चौंसठ, अट्ठे अट्ठे चौंसठ, चौंसठ दूना एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस यहाँ ऐड कर दीजिए, चार आठ छः चौदह, एक कैरी आया, चार दो छः एक सात, छः एक सात। क्या सभी बच्चों को ये क्लियर हुआ? बहुत सारे बच्चों को नहीं क्लियर हुआ होगा, तो बिल्कुल चिंता मत करिए, आगे और एग्जाम्पल देखते हैं और इसको अच्छे तरीके से सीखने की कोशिश करते हैं। एक और मैं एग्जाम्पल लेता हूँ भाई, अंडर रूट फाइव सेवन सेवन सिक्स, ये भी एक परफेक्ट स्क्वायर है, ठीक है। अब इसका आपको square root निकालना है तो आप क्या करोगे, अब ध्यान से समझे जो बच्चे नहीं समझ पाए हैं। भाई सेवेंटी सिक्स है, इसका पीछे से टू डिजिट ले लिया और इधर से भी टू डिजिट ले लिया, पेयर ले लिया, पीछे से पेयर काउंट करते हैं, ये हमेशा याद रखिएगा। तो ये हो गया सेवेंटी सिक्स। अब सेवेंटी सिक्स के लास्ट में क्या आ रहा है, सिक्स, तो या तो ये भाई आपका फोर का स्क्वायर होगा या तो सिक्स का स्क्वायर होगा। जो हमारा आंसर आएगा उसके unit digit में या तो फोर आएगा या तो सिक्स आएगा, लेकिन कंफर्म कब होगा, जब हम लोग इसको चेक करेंगे। तो ये किसके पास आता है, ये तो एक तो सात स्क्वायर फोर्टी नाइन के पास आता है या तो एट स्क्वायर सिक्सटी फोर के पास आता है। अच्छा, तो भाई ये, ये तो कंफर्म हो गया कि टेंथ डिजिट सेवन होगा क्योंकि फोर्टी नाइन के बाद ही होगा, सिक्सटी फोर से कम ही होगा, तो सेवन से स्टार्ट होगा। बट यहाँ पे फोर आएगा या सिक्स आएगा ये कैसे कंफर्म होगा? तो इसके लिए सत्तावन को चेक करेंगे, नौ आठ सत्रह उनचास में अगर आठ ऐड करते हैं तो ये हो जाता है आपका फिफ्टी सेवन, और सत्तावन में सात ऐड करते हैं तो ये हो जाता है आपका सिक्सटी फोर। तो सबसे ज़्यादा करीब किसके हैं? तो कहोगे भैया सबसे ज़्यादा करीब तो आपका ये सेवन, इसमें सात ही जोड़ना है तो सिक्सटी फोर के करीब है। तो अगर सिक्सटी फोर के करीब है तो ये बाद वाला डिजिट आएगा, क्या आएगा, सेवेंटी सिक्स। क्या सभी बच्चों को ये क्लियर हुआ?
क्या सबको क्लियर हुआ यहाँ तक कॉन्सेप्ट? ये जो square root निकालने का ये जादुई ट्रिक है, क्या सभी बच्चों को समझ में आया? उम्मीद करता हूँ सभी बच्चों को समझ में आ रहा होगा। चलिए एक और एग्जाम्पल देखते हैं। ये मैं ले लेता हूँ अब 51076, ठीक है बेटा, ये एक एग्जाम्पल है। अब इसमें आपको कैलकुलेट करना है इसका square root. ये आपको पता है कि ये परफेक्ट स्क्वायर है। तो भाई सबसे पहले पीछे से टू डिजिट लेंगे, ठीक है, और फिर उसके बाद क्या करेंगे, बचते हैं कितने, थ्री डिजिट। तो पीछे का पेयर टू डिजिट और आगे का पेयर पेयर थ्री डिजिट हो गया। तो भाई यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये सेवेंटी सिक्स है, इट मीन्स ये क्या होगा, या तो फोर का स्क्वायर होगा या तो सिक्स का स्क्वायर होगा, ये तो कंफर्म है। unit digit में या तो फोर आएगा या तो सिक्स आएगा। तो भाई 510 किसके स्क्वायर के पास आता है, कहोगे भैया चौबीस चौबीस हम चार सौ चौरासी होता है, और पच्चीस पच्चीस हम कितना होता है, सॉरी बाईस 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 का स्क्वायर करोगे तो चार सौ चौरासी आता है, ठीक है, क्योंकि चौबीस चौबीस हम पाँच सौ छिहत्तर होता है, हाँ। और तेईस का स्क्वायर करोगे तो पाँच सौ उनतीस आता है, ठीक है। ये क्लियर है सबको? जिसको याद हो जाएगा, जिसको याद होगा उसको समझ में आ रहा होगा, और जिसको नहीं याद है कोई बात नहीं, धीरे धीरे याद कर लीजिए, ठीक है। बाईस का स्क्वायर करेंगे फोर एटी फोर आएगा, ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर करेंगे फाइव ट्वेंटी नाइन आएगा। तो इट मीन्स ये तो कंफर्म हो गया है कि ये बाईस आगे होगा और ये बाद वाली डिजिट हमको नहीं पता है कि फोर होगा कि सिक्स आएगा। तो भाई पाँच सौ दस किसके पास है, क्योंकि भैया पाँच सौ दस तो पाँच सौ उनतीस के पास है, क्योंकि इसमें डिफरेंस नाइनटीन का आ रहा है और इसमें आपका ट्वेंटी सिक्स का डिफरेंस आ रहा है। तो सबसे पास किसके होगा, पाँच सौ उनतीस के पास होगा। अगर पाँच सौ उनतीस बाद वाली संख्या के पास में है तो यहाँ पे बाद वाली संख्या आएगी, सिक्स आएगा। तो ये हो जाएगा टू ट्वेंटी सिक्स का स्क्वायर। क्या यहाँ तक सभी बच्चों को square root निकालना आ गया? एक बार चैट बॉक्स में लिखो, सबके चैट पढ़ रहा हूँ भाई। square root निकालना आ गया, धीरे धीरे सीखेंगे, और अगर वक्त लग रहा है तो कोई बात नहीं, लेकिन जिस दिन सीख जाओगे ये चार सारी चीज़ें आपके दिमाग में घुस जाएंगी, बैठ जाएंगी, आपको बिल्कुल चिंता नहीं करनी है इसको। चलिए, उम्मीद करता हूँ सभी मेरे प्यारे बच्चों को ये चीज़ समझ में आया होगा। अब आपको कभी भी square root के अंदर कोई भी नंबर दिया रहे तो आप इस मेथड का यूज करके आप उसका square root निकाल सकते हैं। क्लियर? चलिए, अब मैं आपके सामने एक सवाल रखा हूं जिसमें डेसिमल का भी कॉन्सेप्ट है। अब डेसिमल वाले नंबर का भैया square root कैसे निकालते हैं मुझे नहीं आता है, तो कोई बात नहीं बेटा, सीखते हैं इसको। तो ये आपके सामने एक क्वेश्चन लिखा हुआ है, इसका आपको आंसर निकालना। चलिए मैं आपको तीस सेकंड देता हूँ, अगर कोई बच्चा इसको कर पाता है तो अच्छी बात है, अदरवाइज तो हम सीखेंगे। तो यू हैव थर्टी सेकेंड। आप लोग भी कह रहे होगे ना भैया सवाल हमको करने को नहीं दे रहे, बिल्कुल चिंता मत करो, जैसे ही नंबर सिस्टम की हम थ्योरी खत्म कर लेंगे, एक दिन और लगेगा आज की क्लास और कल की क्लास, इसके बाद परसों से सवाल ही सवाल करेंगे और बहुत मजा आएगा। एक ग्रेड के सवाल लाएंगे जो प्रीवियस ईयर NTSE में पूछे जाते हैं, उस लेवल का सवाल लाऊंगा, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी लाऊंगा, तो बिल्कुल चिंता मत करिए। आपकी प्रिपरेशन वेल हो रही है, अच्छी हो रही है, ये गारंटी है मेरी।
तो चलिए, बहुत सारे बच्चों ने अटेम्प्ट किया होगा, जिससे नहीं हो रहा होगा तो बिल्कुल चिंता उसको नहीं करनी है। तो भाई अंडर रूट नाइन हंड्रेड है, ये तो सबको पता होगा कि थर्टी का स्क्वायर है, ये तो पता है भैया। इसका कैसे निकालेंगे? तो भाई आपको ये तो पता है ना कि इसको हम लिख सकते हैं नाइन अपॉन हंड्रेड, क्योंकि दो पर डेसिमल है तो ये नाइन अपॉन हंड्रेड हो जाएगा। इसको क्या लिख सकते हो भाई, नाइन अपॉन थ्री और थ्री, ये हो गया one two three one two three, इसका डेसिमल हो गया। क्लियर? तो आपको एक चीज पता होनी चाहिए कि कभी भी अगर रूट में वन के आगे zero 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 लगा हुआ है, कई सारे जीरो लगे हैं, तो इसका तुरंत आंसर कैसे निकालते हैं? तुरंत चेक करते हैं कि ये कितने जीरो है, एक दो तीन चार पाँच छः सात। अगर ये ऑड नंबर में है जीरो, अगर ऑड नंबर में जीरो है तो ये इसका square root नहीं निकलेगा, it will not a perfect square root, decimal में आने लगेगा। अगर इवन में है तो तुरंत आप निकालोगे कैसे, जैसे दो जीरो होगा तो भाई दो जीरो होगा तो उसका हो जाएगा टेन, मतलब हाफ कर देते हैं। अगर यहाँ पे चार जीरो है तो चार जीरो है तो वन के बाद कितने जीरो आएंगे, दो जीरो। अगर छः जीरो है तो कितने आएंगे, तीन जीरो, मतलब सीधा हाफ हो जाता है। क्लियर बच्चों, सबको क्लियर ये चीज़? ये छोटा सा कॉन्सेप्ट था ये। अब देखो क्वेश्चन से ही बहुत सारे कॉन्सेप्ट हमको सीखने को मिलते हैं, ठीक है। और थोड़ा पेशेंस रखिए, थोड़ा मुझ पर विश्वास रखिए, मैं आपको सारी चीज़ें कराऊंगा। और बोर्ड वगैरह को लेकर चिंता मत करो, बोर्ड की भी क्लासेस करवाऊंगा, बिल्कुल चिंता मत करो, ठीक है। आई हैव बहुत सारे प्लान है मेरे पास। तो भाई ये तो थर्टी हो जाएगा प्लस अब अंडर रूट नाइन का वैल्यू, अच्छा अभी एक और concept, under root nine upon hundred का मतलब होता है भाई ऊपर भी नाइन रूट में है और नीचे भी हंड्रेड रूट में है, तो ये अंडर रूट नाइन की वैल्यू क्या होगी, थ्री होगी, और अंडर रूट हंड्रेड की वैल्यू क्या होगी, टेन होगी। अभी हम लोग यहाँ पे प्लस वाली ही वैल्यू देंगे, क्योंकि मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अगर अंडर रूट नाइन का आप रूट निकालते हो तो प्लस माइनस दोनों आता है, तो यहाँ पे दो केस बन सकते हैं प्लस माइनस, बट हम लोग प्लस लेके चलेंगे क्योंकि हम सीख रहे हैं अभी, ठीक है। तो भाई ये क्या हो जाएगा, थ्री बाई टेन। बेसिक ये बता रहा हूँ, यही तरीका है। इसी तरह ये नाइन अपॉन क्या हो जाएगा, ये थ्री अपॉन एक दो तीन हो जाएंगे, अब एक दो तीन, तो ये हो जाएगा आपका thirty plus point three plus point zero zero three. Clear? ये आंसर आ जाएगा आपका थर्टी पॉइंट थ्री जीरो थ्री। क्या ये सभी बच्चों को समझ में आया? क्या ये सभी मेरे प्यारे बच्चों को समझ में आया? छोटा सा कॉन्सेप्ट था, बट आपको डेसिमल में कैसे आपको square root निकालना है ये चीज़ हम लोगों ने यहाँ पर सीखा। चलो भाई आपके स्क्रीन पर एक बहुत ही अच्छा सवाल मैं लिख रखा हूँ और देखता हूँ कि इस सवाल को कौन सा बच्चा कर पाता है। मैं आपको 60 सेकेंड देता हूँ इस सवाल को करने के लिए, मैं घड़ी भी देख रहा हूँ।
तो मैं आपको इस सवाल को करने के लिए 60 सेकेंड दे रहा हूँ और देखता हूँ कि ये सवाल कौन बच्चा कर पाता है। ये दिया हुआ है आपको रूट थर्टीन की value three point six zero five, under root one thirty की वैल्यू इलेवन पॉइंट फोर जीरो। आपको निकालना है under root one point three under root thirteen hundred plus under root zero point zero one three की वैल्यू। देखता हूँ कौन बच्चा निकाल पाता है। I am waiting for your answer. You have one minute and try to find the answer. बिल्कुल बोर मत होइए, मेहनत करते रहिए, खुद पर विश्वास रखिए। और जो बच्चा लास्ट तक मेहनत करेगा, जो बच्चा रेगुलर रहेगा, जो बच्चा कंसिस्टेंट रहेगा, वही बच्चा इस एग्ज़ाम को क्रैक कर पाएगा। लेवल नॉर्मल होता है NTSE का, लेवल टफ नहीं होता है। आप ही के क्लास की, आप ही के सब्जेक्ट से रिलेटेड चीज़ें पूछी जाती हैं, बट आपको अपने माइंड को और डेवलप करना है और वो मैं कराने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है बच्चों, चलो आई होप सभी बच्चों ने अटैम्प्ट किया होगा। कुछ के आंसर आए आ रहे होंगे और कुछ के नहीं आए होंगे, बट अब अब जितने बच्चों से नहीं हुआ वो स्क्रीन पर देखेंगे, सारी चीज़ें विजिबल है ना प्रॉपर। चलिए अब ये अंडर रूट 1.3 लिखा है तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, अंडर रूट थर्टीन बाई टेन प्लस ये क्या लिखा हुआ है, अंडर रूट थर्टीन इंटू हंड्रेड लिख सकते हैं, प्लस ये क्या लिखा हुआ है, अंडर रूट थर्टीन अपॉन थाउजेंड लिख सकते हैं। क्लियर, ये सबको क्लियर। लेकिन यार दोस्त ये तो क्लियर है आपको कि टेन का रूट हम नहीं निकाल पाएंगे, ये पॉइंट में आने लगेगा। तो हम क्या करते हैं, ऊपर नीचे टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 130 हो जाएगा और ये 100 हो जाएगा। इतना कर सकते हैं, सबको क्लियर? बिल्कुल कर सकते हैं भैया। इसमें भी भाई हम ऊपर नीचे हंड्रेड टेन से मल्टीप्लाई कर दें ताकि नीचे जो है वो इवन नंबर में जीरो हो जाए। इवन नंबर में जीरो हो गए तो हमें बिल्कुल चिंता नहीं करनी है। अब आपका अंडर रूट वन थर्टी का वैल्यू कितना है, eleven point four zero upon under root hundred की वैल्यू कितनी होती है, टेन, प्लस अंडर रूट थर्टीन की वैल्यू कितनी है, three point six zero five into hundred, under root hundred की value ten plus under root one thirty की वैल्यू कितनी होगी भाई, eleven point four zero upon ten thousand की वैल्यू कितनी हो जाएगी भाई, हंड्रेड। क्या अब अब किसी को कोई दिक्कत, तुरंत आंसर आ जाएगा। ये आ जाएगा आपका one point one four zero plus ये आ जाएगा आपका thirty six point zero five plus eleven point four zero को डिवाइडेड बाई हंड्रेड, तो ये हो जाएगा आपका zero point one one four zero. अब इसको ऐड कर लीजिए भाई, तो कितना आ जाएगा, थर्टी सिक्स प्लस वन हो जाएगा थर्टी सेवन, प्लस ये इलेवन फोर है और इसको भी ऐड कर लीजिए तो ये हो जाएगा आपका, यहाँ मैं पॉइंट को साइड में रख देता हूँ, ये पॉइंट वन फोर जीरो है, पॉइंट जीरो फाइव है और पॉइंट वन वन फोर है, ठीक है। तो ये हो जाएगा चार पाँच चार नौ एक दस, एक कैरी आया, एक एक दो एक तीन, point three zero four, point तो लगा ही रखा है, थ्री जीरो फोर। क्या सभी बच्चों को समझ में आया कि सवाल को हम लोगों ने कैसे अटेम्प्ट किया? हमें देखिए जो वैल्यू दी गई है उसका यूज करना है, square root ऐसा बनाना है कि नीचे जो है वो इवन नंबर में हंड्रेड ये वगैरह हो, ताकि हम उनका रूट आसानी से ले पाए। क्लियर? सबको क्लियर हुआ? ये यहाँ तक हम लोगों ने स्क्वायर कैसे निकालते हैं, square root कैसे निकालते हैं, ये चीज़ सीख लिया। मे बी आज हम square root और क्यूब रूट ही सीख पाए तो बिल्कुल चिंता नहीं करनी है, कल हम लोग सीखेंगे, अभी हमारे पास पर्याप्त समय है। बट जो चीज़ मैं आपको सिखा दूं उसको प्रॉपर सीख लेना, ठीक है। अब डेसिमल का कभी भी क्वेश्चन आएगा तो आप कभी भी डरना मत, ठीक है बच्चों। चलिए बच्चों एक नया कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं भाई, smallest number subtracted to make a perfect square और smallest number that is that should be added to make a perfect square. कभी कभी आपको इस पर भी क्वेश्चन मिल जाएगा जहां पर आपको क्या करना होगा, एक नंबर दिया रहेगा, इस तरह से आपके सामने दो नंबर्स दिए, मैंने दो एग्जाम्पल दे रखे हैं कि आपको क्या करना है, चेक करना है पहले वाले में कि कौन सा ऐसा स्मॉलेस्ट नंबर है जिसको सब्ट्रैक्ट किया जाए ताकि ये एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। इसी तरह इस नंबर में क्या ऐड किया जाए कि ताकि ये परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। क्लियर? ये इस समय परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। तो चलिए आज हम लोग ये डिवीजन मेथड सीख लेते हैं, किस तरह से हम लोग परफेक्ट स्क्वायर निकालते हैं। तो आपको पता है पेयर लास्ट से बनाया जाता है और दो दो डिजिट का पेयर बनता है, बट आपको थ्री डिजिट के भी स्क्वायर याद है, मतलब टू डिजिट के ऐसे स्क्वायर जो थ्री डिजिट में आते हैं, तो आप इसका भी यूज कर सकते हैं, थ्री थ्री का पेयर, ठीक है। तो भैया टू का ये पेयर पेयर हो गया फोर टू का और ये वन नाइन थ्री का। ध्यान से समझिए सब लोग। तो भाई सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे नियरेस्ट इसके स्क्वायर कौन सा होगा, तेरह तेरह हम एक सौ उनहत्तर, चौदह चौदह हम एक सौ छियानवे, तो चौदह तो नहीं लेंगे, तो थर्टीन का स्क्वायर क्या हो जाएगा, थर्टीन का स्क्वायर हो जाएगा आपका, थर्टीन का स्क्वायर हो जाएगा कितना, थर्टीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा, ये थर्टीन लिखिए भाई, थर्टीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा वन सिक्सटी नाइन। तो इसको इसी तरह से लिखते हैं भाई, तेरह और तेरह यहाँ लिखते हैं, जिस नंबर से हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं उसको यहाँ पर लिखते हैं। आप लोगों ने क्लास एट्थ में पढ़ा होगा और जिनने नहीं पढ़ा है वो देख देख सकते हैं कि जिस नंबर से आप मल्टीप्लाई करते हैं उस नंबर को यहाँ पे भी लिखते हैं और ये नंबर यहाँ ऐड होता है। ये हो जाएगा तेरह तेरह छब्बीस और यहाँ से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना आ जाएगा, नौ चार तेरह और ये हो जाएगा आपका छः दो आठ, बचा कितना चौबीस सौ बयालीस। अब आपको ये एक ऐसा नंबर यहाँ रखना है ताकि ये इससे छोटा हो और डिवाइड हो जाए। तो भाई या तो हम यहाँ एट रख सकते हैं क्योंकि आठ दूना सोलह, या फिर नौ भी रख सकते हैं, नाइन रख के चेक करते हैं। तो यहाँ नाइन रखेंगे, यहाँ पे भी नाइन आएगा, ये हो जाएगा। और ये नौ नौ इक्यासी, एक हाथ में आया आठ, नौ छंग चौवन, चौवन आठ, आठ चार चौवन आठ बासठ, छः आया कैरी, नौ दूना अठारह, अठारह छः चौबीस। तो भाई कितना डिवीजन रिमाइंडर कितना बच रहा है, एक चार और दो। तो ये हो जाएगा आपका नौ नौ अट्ठारह, छः एक सात और ये तीन, नौ नौ अठारह छः एक सात, ये दो, ठीक है, दो सौ अठहत्तर। इससे हमसे नहीं मतलब है, हमें मतलब ये है कि ये ट्वेंटी वन जो है वो एक्स्ट्रा आया है। तो यही एक ऐसा नंबर है कि अगर हम इसको सब्ट्रैक्ट कर दें, ट्वेंटी वन को इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दें, तो हमारे पास ये परफेक्ट स्क्वायर मिल जाएगा ना भाई। अगर हमारा नंबर होता वन नाइन थ्री टू टू तो ये एक परफेक्ट स्क्वायर होता, और ये किसका स्क्वायर होता भाई, वन थर्टी नाइन का स्क्वायर होता। क्या सबको समझ में आया? तो ये जो नंबर एक्स्ट्रा आ रहा है वही नंबर हमें सब्ट्रैक्ट कर दे तो ये हमारा परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। इसी तरह अगर आपसे एग्जाम्पल पूछा जाए, एक क्वेश्चन पूछा जाए कि इस नंबर में क्या ऐड किया जाए ताकि ये परफेक्ट स्क्वायर बन जाए, तो सबसे पहला काम पेयर बनाइए। पेयर बनाने के बाद ये ग्यारह ग्यारह एक सौ इक्कीस आ जाएगा, तो ग्यारह ग्यारह बाईस हो जाएगा, ये एक सौ इक्कीस और ये दो चार दो। अगर यहाँ पे ये क्वेश्चन हमसे होता कि आपको स्मॉलेस्ट नंबर पता करना है सब्ट्रैक्ट वाला, तो हम क्या करते भाई, इससे छोटा नंबर से हम मल्टीप्लाई करते ताकि इससे छोटा नंबर आए, हमारे पास रिमाइंडर आए। लेकिन हमें पता करना है कि कौन सा नंबर जोड़ा जाए ताकि ये स्क्वायर आ जाए, तो हम हमें इससे एक एक्स्ट्रा नंबर से मल्टीप्लाई करना होगा। समझिए यहाँ पे आपको क्या करना होगा, अगर आप यहाँ पे वन से मल्टीप्लाई करते तो आपका आता है टू टू वन, तो ये होता है वन और ये होता है टू, मतलब ट्वेंटी वन जो है वो एक्स्ट्रा आ रहा है। अगर सब्ट्रैक्ट कर दे तो आपके पास आंसर आ जाता है परफेक्ट स्क्वायर। लेकिन हमें सब्ट्रैक्ट करने वाला आंसर नहीं खोजना है, हमें खोजना है कि हम क्या ऐड करें कि ये परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। तो भाई ऐड वाले क्वेश्चन में आपको क्या करना होगा बेटा, एक नंबर एक्स्ट्रा से मल्टीप्लाई करेंगे तो हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा आपका टू टू जा फोर, टू टू जा फोर और टू टू जा फोर, तो ये हो जाएगा। अब इसको सब्ट्रैक्ट करिए भाई, ये कितना बचेगा दो, ये आपका हो जाएगा जीरो, ये हो जाएगा दो, तो ये हो जाएगा माइनस में दो सौ दो। इट मीन्स अगर आप इस नंबर में, अगर आप इस नंबर में दो सौ दो जोड़ दें तो आपको परफेक्ट स्क्वायर मिल जाएगा। चार चार तीन दो पाँच एक दो पाँच चार। क्यों मिल जाता? क्योंकि अगर ये एक्स्ट्रा होता तो ये इस समय टू से मल्टीप्लाई करता तो ये सब्ट्रैक्ट करते तो ये जीरो बचता, रिमाइंडर जीरो आता तो हम परफेक्ट स्क्वायर कह देते। तो ये हो जाता आपका one two four four four, sorry one two five four four, और ये आपका सब्ट्रैक्शन वाला है। तो क्या सबको क्लियर हुआ? जब सब्ट्रैक्ट करते हैं बेटा तो आपको जो मिनिमम होता है, जो उससे जस्ट पहले वाला होता है ताकि रिमाइंडर बचे, प्लस में रिमाइंडर रहे। और जब आपको एडिशन आ जाए कि आपको क्या ऐड करना है तो आपको एक्स्ट्रा वाला करना होता है। तो ये यहाँ तक का पूरा कॉन्सेप्ट था। आधे घंटे में हम लोगों ने पूरे स्क्वायर और square root के जो भी क्वेश्चन बनेंगे यहीं से बनेंगे, ठीक है। डिवीजन मेथड से किस तरह से square root निकाला जाता है ये भी मैंने आपको सिखा दिया। चलिए अब पढ़ते हैं क्यूब और क्यूब रूट। चलिए भाई अब हम लोग क्यूब और क्यूब रूट भी पढ़ लेते हैं। ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको हल्के में मत लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट है तभी मैं आपको चीज़ें करा रहा हूँ, ठीक है बच्चों। क्यूब क्या होता है, जैसे आपको क्यूब कहाँ तक याद रखना है, ट्वेंटी तक, ज़्यादा नहीं याद करना है, वन टू ट्वेंटी तक आपको क्यूब याद करना है। ये आपका होमवर्क है। स्क्वायर आपको कितना तक याद करना है, वन टू थर्टी तक, ठीक। इतना इतना इंपॉर्टेंट है और इतना अगर याद कर लेते हैं तो आपका काम हो जाएगा, ठीक है बच्चों। तो भैया वन का वन से टेन तक का मैं क्यूब लिख लेता हूँ, क्योंकि अभी मैं इसको क्यूब रूट भी समझाने वाला हूँ इसलिए। तो वन का क्यूब होता है वन, टू का क्यूब कितना होता है एट होता है, थ्री का क्यूब कितना होता है आपका थ्री थ्री के नौ त्रिक सत्ताईस होता है, चार का क्यूब कितना होता है चौंसठ होता है, पाँच का क्यूब कितना होता है आपका पाँच पच्चीस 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 एक सौ पच्चीस होता है, छः का क्यूब कितना होता है भाई दो सौ सोलह होता है, सात का क्यूब कितना होता है भाई तीन सौ तिरालीस होता है, और आठ का क्यूब कितना होता है भाई अट्ठे अट्ठे चौंसठ, आठ छः अड़तालीस, देखो मेरे को खुद ही नहीं याद है, पाँच सौ बारह होता है यहाँ, ठीक है। तो आप लोग याद कर लीजिएगा धीरे धीरे, पाँच सौ बारह। और नाइन का क्यूब कितना होता है भाई, नाइन का क्यूब सात सौ उनतीस होता है, दस का क्यूब कितना होता है भाई एक हज़ार होता है। इसी तरह ग्यारह का करोगे तो तेरह सौ इकतीस आएगा और ये बढ़ता जाएगा। आपको यहाँ तक याद रहना चाहिए ट्वेंटी तक। कहाँ तक? सभी बच्चे आज अपनी कॉपी पर वन का क्यूब, अरे वन से लेकर ट्वेंटी तक का क्यूब और वन से लेकर थर्टी तक का स्क्वायर याद करेंगे और लिखेंगे उसको, ठीक है। It's a homework. चलिए आगे बढ़ते हैं। ये आपको क्यूब याद रखना है कि इस तरह से आपका क्यूब आ रहेगा और आपको काम देगा। क्यूब रूट सीख लेते हैं बेटा, क्यूब रूट। तो जब भी क्यूब रूट, जब आप, जब भी आपको एक क्वेश्चन में क्यूब निकालने के लिए, क्यूब रूट निकालने के लिए दिया रहेगा तो आप तीन तीन का पेयर पीछे से बनाएंगे। कितने का? तीन का पेयर, ठीक है, तीन तीन डिजिट का पेयर इसमें बनता है। अच्छा, तो आपको क्वेश्चन में क्या लिखा रहेगा, unit digit वाले खेल से ही आप क्वेश्चन कर पाएंगे। तो अगर unit digit में वन आता है, अगर यहाँ लिख लीजिए unit digit, अभी unit digit और अच्छे से पढ़ेंगे अभी आगे, जस्ट इसके बाद unit digit पढ़ने वाले हैं। लेकिन अगर आपको एक क्वेश्चन दिया गया कि आपको इसका क्यूब रूट फाइंड करना है और उसके unit digit में वन है, तो उसका जो क्यूब होगा, जो उसका क्यूब रूट होगा, उसके भी unit digit में वन ही होगा। अगर आपका unit digit में फोर आता है तो उसके भी unit digit में फोर ही आएगा। अगर unit digit में फाइव आता है तो क्यूब रूट के भी डिजिट में फाइव ही आएगा।
अगर सिक्स आता है तो सिक्स के भी unit digit में ही सिक्स ही आएगा। अगर आपका नाइन आता है तो नाइन के भी unit digit में नाइन ही आएगा। और अगर जीरो आता है तो जीरो के भी unit digit में जीरो आता है। तो ये तो वो वाले नंबर है जिसमें सेम आते हैं, ये याद कर लीजिएगा, अपने कॉपी में लिख लीजिए। साथ ही साथ अगर किसी के unit digit में एट आता है क्यूब रूट के अंदर, अगर क्यूब क्वेश्चन दिया गया है तो उसका आंसर के unit digit में या तो टू आएगा, ठीक है। और अगर क्वेश्चन में टू दिया गया है तो उसके unit digit में आंसर में क्यूब रूट में एट आएगा। इसी तरह अगर क्वेश्चन में थ्री दिया गया है तो उसके आंसर में आएगा सेवन, और इसी तरह क्वेश्चन में सेवन दिया गया है तो उसके आंसर में आएगा थ्री। क्या यहाँ तक सभी बच्चों को क्लियर हुआ? ये इसके अपोजिट होते हैं, टू के साथ एट, एट के साथ टू। अगर क्वेश्चन में एट आ रहा है unit digit में तो आंसर में टू आएगा, और अगर क्वेश्चन में unit digit में टू आ रहा है तो आंसर में एट आएगा। क्लियर? इसी तरह अगर क्वेश्चन में थ्री आ रहा है तो आंसर में सेवन आएगा, और सेवन आ रहा है तो थ्री आएगा। तो ये तो कॉन्सेप्ट हो गया आपका जिसमें डिफर करता है और जिसमें सेम होता है ये होता है। अब एक दो क्वेश्चन कर लेते हैं कि आपको क्यूब रूट कैसे दिया रहेगा, मतलब क्वेश्चन कैसे दिया रहेगा और उसका क्यूब रूट आप कैसे निकालोगे। चलिए भाई, आपके सामने दो सवाल लिखे हैं, इसका आपको क्यूब रूट निकालना है। It's confirm कि ये आपका परफेक्ट क्यूब है, तो क्यूब रूट निकालना होगा तो क्वेश्चन में ऐसे दिया रहेगा, इसमें यहाँ पे थ्री लिखा रहेगा। अगर आपको थ्री लिखा हुआ तो इट मीन्स आपका इसको क्यूब रूट निकालना है। तो भाई मैंने बताया कि आपको क्या करना है, तीन तीन का पेयर बनाना है, ठीक है। और अगर unit digit में टू आ रहा है तो अभी हम लोगों ने सीखा ना कि अगर जीरो आएगा, वन आएगा और आपका फाइव आएगा, फोर आएगा, सिक्स आएगा और नाइन आएगा तो सेम होता है। अगर टू unit digit में आ रहा है तो उसके आंसर में क्यूब रूट में एट आएगा। अगर यहाँ पे एट होता है तो टू आता, अगर थ्री होता तो सेवन आता, अगर सेवन होता तो थ्री होता है। तो दो नंबर अपोजिट वाले होते हैं, कौन कौन से, टू, टू का, टू का एट के साथ और थ्री का सेवन के साथ। ऐसे करते करते याद हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो कंफर्म है कि unit digit में एट ही होगा, क्लियर। और ये है चार सौ चौहत्तर, चार सौ चौहत्तर किसके पास आता है भाई? या तो सात का क्यूब तीन सौ तिरालीस होता है और एट का क्यूब कितना होता है पाँच सौ बारह। तो भाई एट तो नहीं होगा क्योंकि सेवन से एक्स्ट्रा होगा, पाँच सौ बारह से कम ही है ये। तो ये unit digit में क्या आएगा इसके, टेंथ डिजिट में सेवन, बस परफेक्ट आ गया क्यूब। ये सेवेंटी एट का क्यूब है, तुरंत आपने देख के निकाल लिया है, और जिसको ये ट्रिक नहीं पता होगी वो नहीं कर पाएगा। ये एक सौ पचहत्तर, छह सौ सोलह दोनों बनाए हमने। छह किसके लास्ट में आता है? अगर छह है तो छह ही आता है, ये आपको पता होना चाहिए, क्लियर। एक सौ पचहत्तर, एक सौ पचहत्तर किसके क्यूब के पास आता है? कहोगे भैया पाँच पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस होता है और छः का होता है आपका छः छः छत्तीस, छत्तीस छक्का दो सौ सोलह होता है। तो भाई ये पाँच वाला क्यूब होगा, it means fifty six, ये फिफ्टी सिक्स का क्यूब है। तो ये यहाँ तक कॉन्सेप्ट है भाई क्यूब और क्यूब रूट निकालने का, स्क्वायर और square root निकालने का, और जो सवाल बनते हैं, जो जिस टॉपिक पे सवाल पूछा जाता है, मैंने आपको समझा दिया। क्या यहाँ तक सभी बच्चों को क्लियर? एक बार थम्स अप करेंगे।
और जितने भी बच्चे लाइक नहीं किए लाइक करेंगे कि यहाँ तक सभी बच्चों को क्लियर हो गया, क्योंकि अब हम लोग पढ़ने वाले हैं unit digit कॉन्सेप्ट। तो चलिए बच्चों हम लोग सीखते हैं भाई unit digit concept. Unit digit concept क्या करता है, आपके कभी-कभी ऑप्शन को एलिमिनेट करने में हेल्प करता है और साथ ही साथ कभी-कभी आपको डायरेक्ट क्वेश्चन भी देखने को मिल जाते हैं unit digit के कॉन्सेप्ट पर। जैसा कि मैंने पिछले साल देखा था कि एक सवाल भी आया था unit digit के क्वेश्चन पर, डायरेक्ट आया था। तो पहले हम लोग सीखते हैं unit digit कॉन्सेप्ट क्या होता है। हमेशा आपको सिर्फ और सिर्फ unit digit पर ध्यान रखना है, दिमाग आपका सिर्फ unit digit पर होना चाहिए। हमेशा unit digit ध्यान रखो, इसको अपने कॉपी में लिख लो भाई, हमेशा unit digit का ध्यान रखो। सपोज ये आपको सवाल दिया गया है, इसका पता करना है कि unit digit क्या होगा। unit digit मतलब सबसे पहला डिजिट। तो आपको क्या करना है, आठ छंग अड़तालीस, अड़तालीस का अब आपको unit digit क्या रखा है, एट। फिर आठ आया, आठ सत्ते छप्पन, छप्पन से आपके पाँच से नहीं मतलब है, छः, छः अट्ठे अड़तालीस, अड़तालीस का भी unit digit क्या आया, एट। इट मीन्स इस क्वेश्चन में unit digit आपका एट होगा, ये कंफर्म है और इतने से ही आपको मतलब है। इसी तरह अगर आपको पूछा गया ten plus hundred plus thousand plus ten thousand plus ten lakh, पता नहीं कितना लिख गया, तो लास्ट में क्या आएगा? अरे भाई अगर लास्ट में जीरो आ रहा है तो जीरो ही तो आएगा, तो unit digit क्या आएगा, जीरो। तो इस तरह के सवाल कभी-कभी आपसे पूछे जाएंगे डायरेक्टली कि आप unit digit बताओ, तो आप डायरेक्टली बता सकते हैं। एक नई कॉन्सेप्ट मैं आपको पढ़ा देता हूँ जो कि आपको इलेवेंथ में पढ़ाया जाता है या ट्वेल्थ में पढ़ाया जाता है, बट आपका unit digit में इसका यूज होता है, बट इसलिए मैं आपको बता दे रहा हूँ। एन फैक्टोरियल, ये जो साइन दिख रहा है ये आपका फैक्टोरियल है। फैक्टोरियल एन फैक्टोरियल क्या कहता है कि अगर आपका एन फैक्टोरियल है तो मैं n into n minus one into n minus two into n minus three कब तक करूंगा, जब तक वन ना वन तक न पहुंच जाओ। सपोज एग्जाम्पल मैं लेता हूं, एन को मैंने एक ले लिया, एन हमेशा नेचुरल नंबर होगा, फाइव लिया, फाइव फैक्टोरियल लिया, तो ये क्या हो जाएगा भाई, five into five minus one करेंगे फोर, फोर माइनस वन करेंगे थ्री, फिर टू, फिर वन, रुक जाएंगे। इसी तरह अगर आपका आया वन फिफ्टीन फैक्टोरियल, तो ये कैसे निकालेंगे, one fifteen into one fourteen into one thirteen into one twelve into one eleven, ऐसे बढ़ते जाएंगे और कहाँ तक बढ़ेंगे भाई, हम लोग बढ़ेंगे आपका वन तक। तो ये होता है फैक्टोरियल का कॉन्सेप्ट। इस फैक्टोरियल का यूज होता है। सपोज ये मैं आपको एक क्वेश्चन देता हूँ, ठीक है, मैं ये आपको एक क्वेश्चन देता हूँ कि आपको one factorial plus two factorial plus three factorial plus four factorial plus five factorial plus six factorial plus seven factorial plus eight factorial plus nine factorial plus ten factorial का आपको unit digit पता करना है। तो अगर आप बेसिक से चलोगे तब तो आप पागल हो जाओगे इसको करने में।
बेसिक क्या होगा, आप वन फैक्टोरियल निकालोगे वन आएगा, टू इंटू वन करोगे टू आएगा, थ्री टू जा सिक्स करोगे वन आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा, फोर थ्री जा ट्वेल्व, बारह तीन छत्तीस, छत्तीस आ जाएगा, छत्तीस दूना बहत्तर, चार तीन बारह, बारह दूना चार तीन बारह, बारह दूना चौबीस, चौबीस आएगा, ठीक है। इसी तरह पाँच चौका बीस, बीस तीन साठ, साठ दूना एक सौ बीस आएगा, और ये फिर एक सौ बीस, बारह छंग बहत्तर, सात सौ बीस आएगा। फिर ये आपका कितना आ जाएगा, सात दूना चौदह, सात सत्ते उनचास, एक पचास आ जाएगा, ये पाँच जीरो। तो इसी तरह बढ़ता जाएगा। तो भाई unit digit क्या आएगा, तो आपको unit digit जब भी निकालना है तो आपको बस इतने को चेक करना होगा, वन से लेकर फाइव तक के फैक्टोरियल को, क्योंकि इसके बाद जो भी आप देखोगे सबके unit digit में जीरो ही आएगा। क्यों जीरो आएगा? क्योंकि फाइव फैक्टोरियल में जीरो एक बार आ गया, जैसे ही फाइव में, क्योंकि फाइव के फैक्टोरियल में जीरो आया तो ये बाकी भी जीरो हो जाएंगे। अभी आपको नहीं दिख रहा होगा, देखिए कैसे, सिक्स के फैक्टोरियल में एक जगह फाइव का मल्टीप्लीकेशन होगा, ठीक है, और जैसे ही फाइव का मल्टीप्लीकेशन होगा वो किसी इवन नंबर से मल्टीप्लाई होगा तो उसके लास्ट डिजिट में जीरो आएगा, क्योंकि पाँच दूना दस होता है, पाँच चौका बीस होता है, पाँच छक तीस होता है, तो मतलब unit digit में जीरो आ जाएगा पाँच फैक्टोरियल के आगे जितने भी नंबर होंगे। सपोज आपसे कोई पूछा कि एटीन फैक्टोरियल के लास्ट डिजिट क्या होगा, unit digit कहोगे जीरो। आपसे कोई पूछा वन एट्टी एट के फैक्टोरियल के लास्ट डिजिट में क्या होगा, कहो दोगे जीरो। तो ये चीज समझ लो बेटा, फाइव फैक्टोरियल से जो भी बड़ा नंबर होगा उसके लास्ट डिजिट में जीरो आना तय है। तो आपको क्या चेक करना होगा ऐसे क्वेश्चन में, सिर्फ फाइव फैक्टोरियल तक की वैल्यू, इनको जोड़ लो, इनके unit digit को दो एक तीन, तीन छः नौ, नौ चार तेरह, तो इसमें it means last digit क्या आएगा भाई, लास्ट डिजिट आएगा थ्री आंसर। ठीक है, क्या ये सभी बच्चों को यहाँ तक कॉन्सेप्ट क्लियर? ऐसा मैं भी आपसे ना पूछा जाए बट मैंने आपको पढ़ा दिया, ये unit digit में पढ़ाया जाता है। ठीक, चलिए अब जो इंपॉर्टेंट है आपके लिए वो मैं आपको पढ़ाता हूं। Unit digit of x के पावर n, ठीक है, x के पावर n। तो भाई अगर कोई भी नंबर दिया, जैसे आपको दे दिया 16 के पावर 17, तो इसका अगर आपको unit digit पता करना है तो कैसे करोगे? सपोज आपको दे दिया 786 के होल पावर 18456, इसका unit digit कैसे पता करोगे? तो इसका एक ट्रिक होता है, इसका एक नियम होता है, उसको समझ लीजिए। अगर unit digit में क्वेश्चन के दिया हुआ है वन या फाइव या सिक्स या फिर जीरो, तो इसके unit digit में सेम यही नंबर आएंगे। मतलब वन का unit digit वन के पावर में कुछ भी हो सेवनटीन वन सेवेंटी वन के पावर में वन एट्टी नाइन भी आ जाए तो भी वन ही आएगा। इसके जगह पर वन एट्टी फाइव भी आ जाए तो भी वन ही आएगा। इसी तरह अगर unit digit के मतलब क्वेश्चन में unit digit पर फाइव हो तो इसके पावर में कुछ भी रहे हमेशा क्या आएगा, फाइव आएगा। इसी तरह क्वेश्चन में सिक्स रहे तो इसके unit digit में कुछ भी रहे, इसके पावर में कुछ भी रहे तो हमेशा क्या आएगा, unit digit पे सिक्स आएगा। जीरो रहे तो क्या आएगा, जीरो ही आएगा। तो ये कंफर्म वन फिफ वन फाइव सिक्स जीरो को लेकर। इसी तरह अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि भाई अब बताओ टू आ जाए, थ्री आ जाए, फोर आ जाए, सेवन आ जाए, एट आ जाए और नाइन आ जाए तो क्या होगा? तो भाई अगर फोर आया और अगर नाइन आया तो इसकी साइक्लिसिटी कितनी होती है, दो होती है। कैसे? फोर का स्क्वायर करोगे, फोर का इवन नंबर का स्क्वायर करोगे तो और ऑड नंबर का तो फोर ही आएगा। फोर का स्क्वायर करोगे तो कितना आता है, सिक्सटीन। फोर का क्यूब करोगे तो कितना आता है, चौंसठ। फोर के पावर फोर करोगे तो इसके unit digit में सिक्स ही आएगा। It means four even number पर सिक्स आता है, ऑड नंबर पर क्या आता है, फोर। तो फोर की साइक्लिसिटी unit digit पर हमेशा फोर होगी या सिक्स होगी। इवन नंबर होगा तो सिक्स होगा, ऑड नंबर होगा तो फोर होगा। इसी तरह नाइन का होता है, इवन नंबर होगा तो वन होगा, ऑड नंबर होगा तो नाइन होगा। क्लियर? आप देख सकते हैं जैसे नाइन के पावर अगर मैं सेवन कर दूं तो इसके में unit digit पे क्या आएगा बेटा, पावर ऑड नंबर है, पावर अगर ऑड नंबर है तो क्या आ जाएगा, नाइन आएगा। अगर पावर इवन नंबर होती, एटीन होता तो क्या आता है, नाइन वन आता है। क्या सबको क्लियर हुआ? छोटा छोटा कॉन्सेप्ट है बट इंपॉर्टेंट है बेटा। फोर के पावर में अगर इवन नंबर आएगा, लिखो, अगर फोर के पावर में ऑड नंबर आएगा तो फोर ही आएगा unit digit पे, इवन नंबर आएगा तो सिक्स आएगा। इसी तरह से अगर नाइन के पावर में ऑड नंबर होगा तो नाइन आएगा, इवन नंबर होगा तो वन आएगा। क्लियर? यहाँ तक सभी बच्चों को क्लियर? ये सारी चीजें लिखते चलिए जो मैं आपको थ्योरी बता रहा हूँ। अब इसके बाद बचता है आपका टू, थ्री, सेवन और एट। इनकी साइक्लिसिटी फोर होती है, ये चार के बाद रिपीट करते हैं। क्लियर? कैसे आप देख सकते हैं, टू के पावर वन होगा टू आएगा, टू के पावर स्क्वायर होगा फोर आएगा, टू के पावर क्यूब होगा एट आएगा, टू के पावर फोर होगा सिक्सटीन आएगा। फिर इसके बाद टू के पावर फाइव करेंगे तो थर्टी टू आएगा, टू के पावर सिक्स करेंगे तो सिक्सटी फोर आएगा। तो देख रहे हैं unit digit रिपीट करना शुरू हुआ, तो it means चार डिजिट तक, चार के बाद ये डिजिट रिपीट करने लगते हैं यूनिट वाले। Two four eight six, two four eight six आने लगेगा, वन ट्वेंटी एट आता है टू के पावर सेवन। It means इसकी साइक्लिसिटी कितनी होती है बेटा, फोर होती है। ठीक है, अभी और भी सिखाऊंगा, ध्यान से समझते चलो, ठीक है, और लिखते चलो।
थ्री की साइक्लिसिटी कितनी होती है बेटा? ये भी फोर होती है। जैसे थ्री के पावर वन थ्री, थ्री का स्क्वायर नाइन, थ्री का क्यूब थ्री तीन तीन थ्री के नौ त्रिक सत्ताईस, सेवन आ गया। थ्री के पावर फोर एट्टी वन, थ्री के पावर फाइव दो सौ तिरालीस। रिपीट करना शुरू। तो ये इसकी साइक्लिसिटी कितनी होती है? चार होती है। थ्री के पावर सिक्स भी निकालोगे तो ये इसके इसके unit digit में नाइन आएगा। It means इसकी साइक्लिसिटी कितनी होती है? फोर। पहले unit digit पे क्या, अरे मतलब पहला डिजिट पे क्या आता है? थ्री आता है। स्क्वायर करोगे तो नाइन, फिर उसके बाद सेवन और इसके बाद वन। इसी तरह अगर सेवन है तो इसकी भी साइक्लिसिटी कितनी होती है? चार होती है। सेवन के पावर वन सेवन, सेवन का स्क्वायर नाइन आएगा unit digit में, सेवन का क्यूब थ्री आएगा unit digit में, सेवन के पावर फोर वन आएगा unit digit में। आप अपने माइंड में सिर्फ unit digit का मल्टीप्लाई करके भी ये चीजें लिख सकते हैं। सेवन के पावर फाइव सेवन आएगा, सेवन के पावर सिक्स नाइन आएगा, सेवन के पावर सेवन लास्ट डिजिट पे क्या आएगा भाई? थ्री आएगा। तो ये रिपीट कर रहा है, तो it means इसकी साइक्लिसिटी क्या होती है? Four, seven nine three one. Clear. इसी तरह एट भी होता है, एट के पावर वन एट, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, फोर आएगा, एट का क्यूब टू आएगा, एट के पावर फोर सिक्स आएगा। इसके बाद रिपीट करो, एट के पावर एट के पावर फाइव एट आएगा, एट के पावर सिक्स फोर आएगा, एट के पावर सेवन टू आएगा। ये रिपीट करना शुरू। It means इसकी भी साइक्लिसिटी कितनी होती है? Eight four T eight four two six. Clear. तो अगर पावर में इस तरह से आती है चीजें तो आपको इस तरह से करनी है। तो भैया चार नंबर ऐसे हैं जिनकी साइक्लिसिटी फोर होती है, वो नंबर है टू थ्री सेवन और नाइन, सॉरी एट। दो नंबर ऐसे हैं जिनकी साइक्लिसिटी टू होती है, वो नंबर है फोर और नाइन। और चार नंबर ऐसे हैं जिनकी साइक्लिसिटी क्या होती है भाई? सेम होती है, वो नंबर है वन फाइव सिक्स और जीरो। क्लियर? यहां तक सभी बच्चों को क्लियर हुआ होगा। चलिए अब सवाल लगाते हैं, तब आपको और क्लियर होगा। चलिए भाई अब आपके सामने दो सवाल है, इसको करने की भी कोशिश करिए और जब अगर आपसे नहीं भी हो पाता है तो मैं आपको समझाऊंगा इसको, ठीक है। तो पहला सवाल देखते हैं भाई। तो आपका सबसे पहला काम है कि आपको unit digit निकालना है इसका। तो आप सिर्फ और सिर्फ unit digit पर इसमें काम करेंगे, सिर्फ और सिर्फ unit digit पर। ये 186 है, ठीक है, और ये 1325 है। तो जो ये पावर लिखी है उसको आप कैसे करेंगे, क्या करेंगे, ये आप समझिए। जिन बच्चों को नहीं आता है वो ध्यान से सुनेंगे चीज़ों को, ठीक है। बहुत सारे बच्चों को नहीं आता होगा तो तुर्रम खान मत बनिए, अगर आपको नहीं आता है तो आप ध्यान से सुनिए। क्लियर? तो भाई unit digit में अगर थ्री आ रहा है तो आपके दिमाग में चीज़ें स्ट्राइक करनी चाहिए कि इसकी साइक्लिसिटी फोर होती है। तो भाई साइक्लिसिटी फोर होती है तो 97 को आपको फोर से डिवाइड करना है, तो कितना आ जाएगा? चार दूना आठ, चार दूना आठ, चार चौका सोलह, ठीक है।
बचा कितना? वन। इट मीन्स आपको निकालना है थ्री के पावर वन की वैल्यू। अब यहाँ पे सेकंड ऑप्शन देखिए, सेकंड क्वेश्चन, ये है सेवन unit digit में, इसके पावर में है वन नाइनटी एट। तो भाई सेवन का साइक्लिसिटी कितना होता है? फोर होता है। तो वन नाइनटी एट को क्या करेंगे आप? फोर से डिवाइड, चार चौका सोलह, चार नवा छत्तीस, बचा कितना भाई? दो। तो भाई सेवन का आपको स्क्वायर निकालना है और उसका unit digit देखना होगा, ठीक है। इसके पीछे जो रहेगा उसके बाद तो रिपीटेशन होने लगेगा ना, इसीलिए ये फोर से डिवाइड कर रहा हूं मैं। सिक्स है तो सिक्स का आपको पता है कि सिक्स का हमेशा साइक्लिसिटी सिक्स ही होता है, क्लियर। और फाइव है तो फाइव का हमेशा unit digit फाइव ही आएगा, कुछ भी पावर में हो जाए। तो भाई थ्री का unit digit कितना आ जाएगा यहाँ से? थ्री आएगा। सेवन सेवन या फोर्टी नाइन मतलब नाइन आएगा, थ्री नाइन सिक्स और फाइव मल्टीप्लाई करिए, छह पंजे तीस, जीरो आ गया, जीरो में नाइन का मल्टीप्लाई करिए जीरो, जीरो में थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा? जीरो। तो भाई सबसे आसानी तरीके से आ गया, यही तरीका है आपको आंसर निकालने का। तो इसका unit digit कितना आएगा? जीरो। चलिए एक नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें ये तीन है इंटू और फिर ये है तीन इंटू और इन दोनों का प्लस है। तो भाई एट है तो एट की साइक्लिसिटी कितनी होती है? फोर। तो आप क्या करेंगे, वन थर्टी सिक्स को फोर से डिवाइड करेंगे, ये आ जाएगा आपका चार तीन बारह, चार चौका सोलह। इट मीन्स लास्ट वाला डिजिट होगा, चौंतीस आ रहा है मतलब कंप्लीटली डिवाइड हो जा रहा है। इट मीन्स एट के पावर फोर निकालना है आपको, ठीक है, एट के पावर फोर। तो एट के पावर फोर क्या आ जाएगा? अट्ठे अट्ठे चौंसठ, आठ चौका बत्तीस, आठ दूना सोलह। तो इसकी unit digit कितनी आ जाएगी भाई? सिक्स आ जाएगी। आप यहाँ पे देख सकते हैं साइक्लिसिटी एट की हम लोगों ने निकाली है, एट का, एट के पावर फोर की unit digit कितना आता है? सिक्स आता है, क्लियर। तो इसका यूज करेंगे, एक सेकेंड ये भाग गया, तुम भाई अपनी जगह पर आओ, ठीक है, ठीक है बच्चों। इसके बाद इसी तरह हम क्या करेंगे, इसी तरह हम इसका चेक करेंगे। सेवन इसके पावर में है one five nine two, seven की साइक्लिसिटी फोर होती है तो वन फाइव नाइन टू को फोर से डिवाइड करिए, चार तिहाई बारह, थ्री कैरी, चार चार नौ छत्तीस, चार अट्ठे बत्तीस, इट मीन्स कंप्लीटली डिवाइड है। कंप्लीटली डिवाइड मतलब सेवन के पावर फोर की वैल्यू निकालनी है। सात सते उनचास, सात नौ तिरसठ, सात त्रिक इक्कीस, unit digit क्या आएगा? वन आएगा। समझ में आ रहा है ना? इसी तरह फोर के पावर है सिक्स, unit digit पे ध्यान दीजिए बस, और यह है एट सेवेंटी सिक्स, फोर की साइक्लिसिटी होती है टू, तो इसको डिवाइड करिए, या याद रखिए भाई इवन नंबर पे क्या आता है, इवन नंबर पे सिक्स आता है, ऑड नंबर पे फोर आता है, तो इवन नंबर है तो क्या आएगा? सिक्स, ये वाला होगा। इसी तरह क्या है वन थर्टी फाइव, अब प्लस लग गया वन थर्टी फाइव, इसको इधर कर देता हूँ थोड़ा दिखे आपको, 135 के होल पावर कुछ भी रहे, 5 unit digit है तो 5 ही आएगा। इंटू ये क्या है, 1 है तो हमेशा 1 ही आएगा। 9 है, ऑड इवन चेक करिए, अगर ऑड है तो आपका 9 में ऑड होता है तो क्या आता है, नौ एक कम नौ आता है, ठीक है। आप सिर्फ और सिर्फ शुरुआत वाले चीजों को याद रखिए, ठीक है। इसके बाद क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका 6, ये हो जाएगा आपका 1, ये हो जाएगा आपका 6 प्लस 5 इंटू वन इंटू नाइन, छः छः छत्तीस प्लस पाँच नौ पैंतालीस, छः पाँच ग्यारह, आंसर क्या आएगा 1। क्या सबको समझ में आया? सिर्फ और सिर्फ unit digit से खेलना है आपको और कुछ भी नहीं सोचना है। क्लियर? चलिए एक सवाल और देता हूं, इस सवाल के बाद इस टॉपिक को हम लोग खत्म मानेंगे और इसके अलावा जब हम प्रैक्टिस करेंगे उसमें कोई और सवाल आएगा तो वहां से चीजें सीख लेंगे। एक सवाल है आपका 7 के पावर 95 माइनस 3 के पावर 58, तो भाई इसका unit digit आपको निकालना है। तो 7 के पावर 95 है, 7 की साइक्लिसिटी 4 होती है भाई, तो 95 को 4 से डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा आपका चार दूना आठ और चार तीन बारह, कितना बचा, 3 बच गया। It mean 7 का क्यूब निकालना होगा और 7 का क्यूब निकालेंगे तो unit digit में क्या आएगा, सात सत्ते उनचास, सात नौ तिरसठ, unit digit में 3 आएगा। माइनस 3 के पावर 58 है, आपको पता है कि 3 की साइक्लिसिटी कितनी होती है, 4 होती है बच्चों, तो इसको 4 से डिवाइड करिए, 58 बाई 4, ये हो जाएगा आपका चार एक कम चार और चार सत्ते अट्ठाईस, पूरा कट गया, चौदह चौका छप्पन आता है, चार छंग, अच्छा चार छंग चौबीस, चार एक कम चार, एक ही तो कैरी बचा, चार चौका सोलह, तो बचा कितना 2, it means 3 का स्क्वायर, 3 का स्क्वायर कितना होगा भाई, थ्री थ्री जा नाइन, तो क्या 3 में से 9 सब्ट्रैक्ट हो पाएगा? कहोगे बिल्कुल नहीं। तो आपको एक बगल वाले से कैरी लेते हो तो क्या ये हो जाता है 13, तो यहाँ पे हम बगल वाले से कैरी ले लेंगे तो ये हो जाएगा 13, तो 9 में से 13 में से 9 घटाएंगे तो आपका unit digit आएगा 4, यही आंसर आएगा। क्या यहाँ तक सभी बच्चों को समझ में आया? यही यहाँ तक का कॉन्सेप्ट था। अब आप क्या कर सकते हैं, आपके पास जो भी किताब है, आपके पास जो भी मटेरियल है, आपके पास जो भी कुछ है, वहां से आप unit digit के कॉन्सेप्ट के क्वेश्चंस लगाइए आज, ठीक है। स्क्वायर, square root के क्वेश्चन लगाइए, क्यूब, क्यूब रूट के क्वेश्चन लगाइए, ठीक है। बाकी हम लोग तो करेंगे ही करेंगे, बहुत सारे न्यूमेरिकल लगाएंगे, बहुत सारे क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे, इस बिल्कुल चिंता मत करिए, ठीक है। अभी हमारा क्या बचा है भाई, एक और क्लास लगेगा जो कि कल का क्लास होगा, जो कि 4 बजे होगा। क्या होगा, जिसमें हम पढ़ेंगे डिविजिबिलिटी, बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हम पढ़ेंगे रिमाइंडर थ्योरम, ठीक है, या फिर इसको हम कह सकते हैं यूक्लिड्स डिवीजन लेमा हम पढ़ेंगे, और एच सी एफ एल सी एम। तो धीरे धीरे कर कर हम लोगों ने नंबर सिस्टम के मैक्सिमम टॉपिक कवर कर लिए हैं। एक दिन का और क्लास है बेटा, उसके बाद फ्राइडे से आपकी प्रैक्टिस शुरू हो जाएगी। क्लियर? तो बिल्कुल चिंता नहीं करना है। क्लास कैसी लगी आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा, कैसा लगा आपको पढ़ाई करने में, समझ में आ रहा है, चीज़ें समझ में आ रही है। आप 9th में हो चाहे 10th में हो, आपके लिए ये बेसिक से मैं करा रहा हूँ, आपको सारी चीज़ें समझ में आ रही होंगी, ठीक है।
क्लियर? नंबर सिस्टम एक क्लास और बचा है बेटा, जो कि आपका पाँच, कल चार बजे होगा। तब तक अपना ख्याल रखिए, घर पर रहिए, पढ़ाई करिए, मेहनत करते रहिए। क्लासेस फिर कंटिन्यू भी हो जाएंगी, लाइव भी आ जाएंगी, उसकी चिंता मत करिए। और साढ़े सात बजे आपकी रीजनिंग की भी क्लास चलेगी आज, ठीक है। तो उसकी चिंता मत करिए, वो वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है, ठीक है, वो वीडियो मैंने अपलोड कर दिया, वो सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। क्लियर? तो साढ़े सात बजे फिर मिलते हैं रीजनिंग की क्लास में। और सभी बच्चे आइए, क्लासेस अगर मैं आपके लिए मेहनत करके बना रहा हूँ, आपके लिए दे, दे रहा हूँ, तो आप क्लास में प्रेजेंट होइए, ठीक है। चलिए, तब तक अपना ख्याल रखिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, और कोई भी अपडेट आती है आपके एग्जाम से रिगार्डिंग, आप कुछ भी चीज़ें आएंगी तो मैं आपको बता दूंगा। चैनल पर बने रहिए, लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। और अपने क्लास के दोस्तों को भी लाइए कि भैया यहाँ पर पढ़ा रहे हैं, ये चीज़ें हमें सीखने को अच्छी मिल रही है, चलो मिल के NTSE की तैयारी करते हैं, ठीक है। कंपटीशन घटेगा नहीं, कंपटीशन और अच्छा होगा, ठीक है, कंपटीशन बढ़ेगा नहीं। आप लोग डरने लगते हो कि मेरा दोस्त आ जाएगा तो कंपटीशन बढ़ जाएगा। अरे जितने लोग मिल के तैयारी करोगे, तुम्हारा डाउट होगा वो क्लियर करेगा, तुम्हें सपोर्ट मिलेगा, तुम्हें भी अच्छा लगेगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें करिए, ख्याल रखिए, घर पे रहिए, मास्क लगाइए और अपने सेहत का ध्यान रखिए। चलिए, bye bye, take care, love you all.